Hello friends, welcome to my channel Megha's health and beauty corner. दोस्तों, सर्दी का मौसम आते ही सर्दी, खांसी, जुकाम और बुखार की समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर आप भी परेशान हैं अपनी खांसी की समस्या से तो दोस्तों आज मैं आपके लिए घरेलू उपाय लाई हूँ। इस घरेलू उपाय से आपकी खांसी 10 मिनट में ठीक हो जाएगी, आपको आराम मिलने लगेगा काफ़ी ज़्यादा। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले जो हम लोगों ने इसमें इस्तेमाल किया है वो है हनी। हनी दोस्तों खांसी के लिए रामबाण उपाय है। आपके अगर गले में खराश है, सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो, दोनों में ये बहुत फ़ायदा करता है। दूसरी चीज़ है दोस्तों तुलसी पत्ता। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर और तनाव को कम करने के लिए तुलसी बहुत ही फ़ायदेमंद है। आपके गले को राहत देता है। आपके गले में जो खांसी बैक्टीरिया और वायरस किसी भी वजह से हुई हो, तुलसी के पत्तों का रस उसको ठीक करने के लिए बहुत ही लाभकारी है। तीसरी चीज़ है दोस्तों अदरक। अदरक के अंदर दोस्तों ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो खांसी के इलाज के लिए बहुत ही उपयोगी है। अगर आप भी खांसी की समस्या से परेशान हैं तो अदरक का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए अपने खाने में, अपनी चाय में, दूध में, जिसमें भी कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले हमने यहाँ पर एक छोटा सा मामजस्ता लिया। आप किसी भी चीज़ से इनको पीस कर इनका पेस्ट बना सकते हैं। तो इसमें दोस्तों मैं ऐड करूँगी तुलसी के पत्ते और अदरक। देखिए ये अदरक हम इसमें ऐड कर देंगे और तुलसी की पत्तियाँ भी हम इसमें ऐड कर देंगे। थोड़ा सा आप चाहें तो इसको तोड़ सकते हैं। 10 से 12 मैंने तुलसी के पत्ते लिए हैं। इन दोनों को एक साथ करके ही आप कूट लीजिए क्योंकि हमें इनका जूस बनाना है, जिससे कि इसमें से कम से कम एक से दो चम्मच रस बहुत ईजीली निकल जाता है। दोस्तों आप इनको बिल्कुल बारीक कूटिए। देखिए इसी तरीके से दोस्तों आप इसको कूटेंगे तो इसमें से पूरा रस निकल जाता है। देखिए दोस्तों मैंने इसको अच्छे से कूट लिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर मैं एक कटोरी ले रही हूँ और एक ले रही हूँ चाय छानने वाली चलनी। आप किसी में कपड़े में से या किसी में भी इसको अच्छे से छान सकते हैं। तो अभी जो हमने इसको पीस कर तैयार किया है इस चलनी में डालकर मैं एक स्पून की मदद से दोस्तों इसको अच्छे से निचोड़ लूँगी। दोस्तों अदरक, तुलसी और शहद तीनों ही आपकी खांसी के लिए बहुत ही उपयोगी होते हैं, जमे हुए कफ को निकालने में, और अगर आपके गले में सूखी खांसी हो गई है तो उसके लिए भी ये बहुत ही उपयोगी होते हैं। देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें से अच्छे से रस निकल रहा है। आपको इसी तरीके से इसका रस निकालना है। दिन में आपको कितनी बार इसका सेवन करना है और कितनी कितनी क्वांटिटी में करना है ये भी मैं आपको अभी बताऊंगी, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे कि आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल सके। देखिए दोस्तों इसको मैंने अच्छे से निचोड़ लिया है। इसमें से अब स्पून से और रस नहीं निकल रहा है। ये जो वेस्ट बचता है इसको आपको वेस्ट नहीं करना है, आपको चाय में डालकर इसका सेवन करना है क्योंकि इसमें भी काफ़ी रस होता है, तो आप इसको फेंकना नहीं। तो अब हमें दोस्तों इसमें ऐड करना है शहद। शहद हम इसमें ऐड करेंगे। देखिए करीब एक से डेढ़ चम्मच निकल जाता है, तो मैं इसमें एक चम्मच से थोड़ा सा कम ऐड करूँगी। आप चाहें तो एक चम्मच भी इसमें शहद ऐड कर सकते हैं।
थोड़ा सा आप इसमें और कीजिए क्योंकि शहद बहुत गाढ़ा होता है। तो एक चम्मच के करीब हमारा ये रस है। स्पून मेरी थोड़ी सी बड़ी है तो बस मैं इतना ही इसमें ऐड करूँगी। तो दोनों चीज़ों को आप अच्छे से कर लें मिक्स। देखिए दोस्तों, इतना उपयोगी और इतना कारगर है ये घरेलू नुस्खा। हमेशा आप बाज़ार से ली हुई कफ सिरप पीते हैं, आप इसका दिन में तीन बार इस्तेमाल करके देखिए, आपकी खांसी बहुत ही जल्दी आपको ठीक होती हुई नज़र आएगी। आपको बिल्कुल इससे आराम मिलेगा। और, और दोस्तों, ये एक ऐसा उपाय है जिसको आप बड़े, बूढ़े और बच्चे तीनों को ही दे सकते हैं। हर एज ग्रुप के लिए ये उपयोगी है। और जो शुगर के पेशेंट हैं, जो डायबिटीज़ के पेशेंट हैं, वो इसका इस्तेमाल चाहे विदाउट शहद भी कर सकते हैं। केवल अदरक और तुलसी के पत्तों का रस वो लीजिए, क्योंकि तुलसी के पत्ते और अदरक दोनों ही सर्दियों में बहुत ही यूज़फुल होते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने इसको अच्छे से कर लिया है मिक्स। अब बात करते हैं कि इसको कितनी कितनी क्वांटिटी में आपको सेवन करना है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले अगर आप बच्चे को देते हैं, अगर आप पाँच साल से बड़े बच्चे को दे रहे हैं तो उनको आधा चम्मच आप दे सकते हैं, इतना आप दीजिए। तीन साल से बड़े बच्चे को भी आप इतना दे सकते हैं और दिन में तीन बार आपको देना है। छोटे बच्चे को आपको दो साल से छोटे बच्चे को केवल आपको इतना ही देना है, वन बाई फोर टी स्पून से भी कम थोड़ा सा आप दीजिए। और अगर आप अपने लिए ले रहे हैं तो कम से कम भरकर एक चम्मच ज़रूर लीजिए, मिनिमम इतना आपको लेना है। आप चाहें तो ये जितना एक बारी के में बनता है आप उतना भी ले सकते हैं। और दिन में तीन बार आपको इसका सेवन करना है सर्दी के मौसम में। बहुत ही यूज़फुल है दोस्तों ये नुस्खा। और इसके ऊपर आपको कोई भी पानी वानी नहीं पीना है, केवल इसको पीजिए। आधे घंटे बाद आप अपना खाना खा सकते हैं। ये बहुत ही उपयोगी है। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। Thank you.